So, dear students, good morning to you all. आज की इस क्लास में हम लोग Structural and Functional Analysis about cell and cellular organelles यानि की जो कोशिका है हमारी और कोशिका के कोशिकान होते हैं यानि जो cellular organelles होते हैं उनके Structural and Functional Analysis की चप्चा करेंगे तो शुड़वाब से पहले एक बाद record कर लेना चाहते हैं कि हम लोगों ने इससे पहले क्या पढ़ा था तो इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि cell का introduction पढ़ा था What is cell? दूसरा cell के बारे में brief history पढ़ी थी कि Robert Brooks से ले करके और 1940 के एलेक्रोट माइक्रोस्कोप की आविश्टार तर सेल की कुछ important historical events क्या सबक्रे जिसने cell के study में बहुत ज्यादा contribute किया युदान दिया उसके बाद cell की थेवरी हमने पढ़ी टेलेर्स और cell थेवरी के बारे में जाना तीन महात अप्रूट सूत्र cell थेवरी के बारे में क्या आए वो जाना में postulates जाना फिर cell और उसके different type और kind की चर्चा की आज विधिवत रूप से cell यानि plant cell और animal cell दोनों के structural और functional analysis की चर्चा करें तो चलिए करते हैं तो नहीं कात्व मारा topic है वो है the structural and functional analysis functional analysis of cell तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे structural and functional analysis of cell में हम सबसे पहले cell की picture, cell की photo रॉप करेंगे और किस करेंगा तो comparatively एक plant और एक animal cell रॉप करेंगे तो चलिए तो प्लांट और हम लोगों को पता है in a nutshell की हम लोगों ने previous class में चर्चा की थी की plant cell में सबसे आउटर मोस्ट कवरी इसले रॉप होती है उसके बाद second one is membranous structure यह को रेंगे तो रॉप रॉप मेंब्रेंड उसके बाद यह जो तीसरा पूरा काप्रणा श्कटर इंसाइड पस्टर मेंब्रेन है यह प्लाजमा पार्टिक्ल से मिलकर बना होता है तो इसको साइटो प्लाज उतोला जाता है इसको हम रोग बोलते हैं साइटो प्लान अब इसके बाद इसमें इसकी तो में ओर्डिनल फोर्म होती है वो होता है नुपलियस रांड रांड स्टॉप इस इस नुपलियस इसके बाद इसमें जूता गुमा स्ट्रक्चर होता है जूते के आकार किसा रचना होती है जिसको क्यां लोग बोलते हैं माइटो कॉंड्रिया यह होगी आपका माइटो कॉंड्रिया इसके बाद आती है बाद एंडोप्लाइणिक रेटीकुलम की तो यह जो एंडोप्लाइणिक रेटीकुलम होता है यह कुछ इस तरह का होता है फिर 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 गॉल्भी अपारेकस की या गॉल्भी बोडी की तो वो कुछ इस तरह का होता है और यह हो गए गॉल्भी बोडी या गॉल्भी अपारेकस चीक है? तो इस तरह के से तोटा एक, दो, ती, चार, पांट, छे, साथ साथ हो गया है अब आता है प्लास्टिड जो की ग्रीव पिक्मेंट होता है यह हो गया है आपके प्लास्टिड इसी के अगरण में यहां हो गया राइकों जोंग यहां हो गया लाइस को सोंग ठीक है? यह सारी बाते हैं और तो इस हिसाब से यह टोटा क्लिक से हो गया है एक, दो, पीज, चार, पांच, छे, साथ, आज, नौ, दस और इसके बाब इसके बीच का दो यह बड़ा सा पूर्शन होता है इसको होते हैं वाइकी ओर यह हुगा हमारे प्लांच तेल का स्ट्रक्चर एक बार मिला लेजिए प्लांच तेल में अगर्पर मोस्ट कवरिंग लेर इस कोल्ड सेल ओर देर आफ़र अम्म्रेनस स्ट्रक्चर विच इस पांट इसाड़ अम्म्मरेन इसके पंक्षन के पार में हम लोग आए कोड़ें फर्दर अब में शर्फेस अफसर इस कमोज़ ऑफ प्लांच इस काल्ड़ नमबर चाह दर अबलेटरी अक्रिविटी अबलेटर अबलेटर अफ दा प्लांच कीवलेटरी अबलेटी तै कोशिका जहुली बोलते हैं, साइटोप्लाज को कोशिका सतय होते हैं, उसके बाद Nucleus को Kendra, मैटो पंडिया को मैटो पंडिया ही मोथते हैं, कानकि ये पावर हाउस है, एनर्जी देने वाला काम करता है। उसके बाद आता है endoplasmic reticulum, जिसको हिंदी में आंताम प्रश्वरमी जारी का बुला जाता है, उसके बाद आता है, गौलगी apparatus या गौलगी body, उसको हिंदी में simply, गौलगी काय, काया मत्तों body, तो गौलगी काय होते हैं, फिर उसके बाद आता है plastic, प्लास्टीड का मतलब सिर thermoplast and lycoplast, फिर होता है ribosome, ribosome, ribosome भी होते हैं, जो की sypho protein synthesis, उसके बाद आता है lysosome, जो की suicidal bile, और सबके लाइस माता है, गौल, यानि की, रिप्टिका, fill 90% of, fill with 90% of water, fill with 90% of water, तो ये चीज़े हो गई हमारी plant से, अब आईए इसी तरह से, इनिमर से पीचर चाहिए, ताकि यहां आँ एक साथ ये चीज़े इसी ये कर रहे हैं, ताकि आपको पता चल सके, कि क्या चीज़े हैं, जो प्लांट में होती है, क्या चीज़े हैं, जो एनिमर में होती है, क्या चीज़े हैं, जो सिर्फ प्लांट में होती है, एनिमर में नहीं होती, चलिए, तो एनिमर से पीपर शुर्बात होती है, वो हम आपको इस तरह से करते हैं, इनिमर से को, किसी तरह से करते हैं, तो कि कि है पूरा इस सुरुबार आपको सेरा इस फुरुब्रेश रहुंती है यह देखे यहां देखे याहां जो सीब्स नहीं आई मैं हम पर यहां को बिला देता हूं अको पता चल सके ज़की क्या चीके लिती है उसके बाद सेरा जेखे बाद अबसने सिर्फ साइटोपलान का वो एकडम पुड़ा रहता ही है, साइटोपलान, उसके बाद आता है नुकलियस, नुकलियस भी इसमें पाया ही रहता है, एकडम आप रचाहें तो इसको यहां से यहां कर सकते हैं, नुकलियस, फिर माइकोपंड्रिया की बाद करनाफ करें, तो दूता नुमाज रचाह और आप अगर बोलें तो यह कुछ की इस तरह से, ऐसा, यह आपका माइकोपंड्रिया नहीं हो गया, तो अब माइकोपंड्रिया की बाद आती है बात, इसकी एंडोप्लाइड इप्रेट पुलंगी, तो वो भी इसमें पाया ही रहा है, वो बहुत, जैसे की इसमें पाया जाता है, बहुत, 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 अब आता है, यहली कितना हो गए, एक, दो, तीन, चार, आँ छे, one, two, one, two, three, four, five, six, छे हो गए, अब आता है आपका, प्लास्टिक, प्लास्टिक नहीं होता है, राइबोस्टोम, राइबोस्टोम लेविट होता है, लाइबोस्टोम, वो भी होता है, तो यह चीज़े हो गए, और इन सब के बाद, यहाँ पे, छोटा सा, इसका बड़ा सा, इसका छोटा सा, क्या, तो, प्लाइटी वो, इसमें टोटल कितनी चीज़े हो ही, इसमें टोटल, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आख, नौ, नौ चीज़े, अब इन वाजर अकम भर, इसका चानी कर ले, अनिमर सेल में क्या पाया गया और प्लांट सेल में क्या नहीं, अनिमर सेल में क्या नहीं पाया गया, देखिए, सुर्वार करते हैं प्लांट सेल से, चलते हैं अनिमल सेल की तरब, तो प्लांट सेल में तो सबसे पहला है सेल गौट, वो रिधी इस्टर्चर्चर होता है, प्लांट सेल की जो सेल गौट से शुकूर होता है, वो that is not found in अनिमल सेल, आप देख रहे हैं, ठीक है, तो इस आप से आप चल्चा की जाए, हम आगे लिखेंगे कि कौन सी चीज़े इनमल सेल में पाई जाती हैं, कौन सी चीज़े प्लांट सेल में पाई जाती हैं, कौन सी चीज़े दोनों में पाई जाती हैं, कौन सी चीज़े सिर्फ प्लांट सेल में पाई जाती हैं, तो सेल में एक्रप्लाजमिक रेटिकूलम भी महनों पाया जाता है नुकलियस भी राइलोसोम और लाइसोसोम तो कितनी चीज़ें होगे तो आगर कांप करेंगे तो माझेगे कि लगभग उन में नाके 9 चीज़ें ऐसी है तोटल एक 11 चीज़ें होगे सेलल एल सेलल में दो साइकोप्लाज तीर नुकलियस चार माटोपंडरिया पांच फिर एंटो प्लाजमिक रेटिकूलम छे फिर आप देख सकते गौलगी बोटी का गौलगी अपारेटर साथ फिर प्लैस्टिट आट फिर लाइसोसोम नौ फिर लाइसोम दस और फिर आपका वैक्यों 11 अब कुछ अब इसमें सेंट्रियों की बात करते हैं तो उनको लेके बाद होता है कोई बात है बट नर्मली हम दो 11 की बात करते हैं तो इस 11 में दो चीज़ें ऐसी हैं मेली एक साइटो एसलमोल और दूसरा प्लास्टिक ये ये दो चीज़ें सिर्फ और सिर्फ पाई जाती है एनिमल में नहीं पाई जाती है बाकी बच गए नौ चीज़ें नौ चीज़ों में सबसे एसेंशियल चीज़ कौन है लेकिन साइटो प्लान के बाद जो ही चीज़ें होती है वो सब स्टाइटो प्लांट के और्गेनल्स के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है? तो इस तरीके से नौर्मली नौ चीजे हैं जो दोनों में पॉमन हैं, लेकि उस नौ में भी कुछ एक ऐसे हैं, जो किसी में कम है, किसी में ज्यादा है, जैसे वैक्योल, 90% अफ वाटर में जैसे हुए, बहुत जादा स्पेस, खाली स्पेस, खाली जब में भेलता है, प्लांट सेल नो हो है वैक्योल, वहीं, अगर अनिमल सेल की बात करें, तो इसका अलबा में हाफ, हाफ पार्ट भी वैक्योल होता है अनिमल सेल में, ठीक है? दूसरा, राइकोसोम तो दोनों में पाया जाता है, बड़ जाएंक तो लाइसोसोम की बात करें, तो लाइसोसोम सबसे ज़्यादा एक्टिव और हारफूर या जो भी उका फंक्षन है, वो एनिमल सेल को होता है, दैक प्लांट सेल, प्लांट सेल में भी है लकित उतना नहीं है इतना अनिमल सेल है, ठीक, तो इन दोग को थोड़ा अगर हटा दे, तो फिर कितने बसते हैं, साथ, तो most probably ये साथ चीजे ऐसी हैं, जो की काउंट कर सकते हैं, सेल मेंबरे, साइक्टोप्लार, निमकलियास, माइक्टोपंड्रिया, दॉल्गी बोडी, फिर एंड़प्लामि नेटिकुलम और राइवोज ये साथ वो necessarily required cellular organs है, जो दोनों cell में पाये जाते हैं, plant और animal में, दो ऐसे cellular organs हैं, जो stiff और stiff plant cell में पाये जाते हैं, cell wall and plastic, और दो ऐसे हैं, जो cell wall, जो plant और animal दोनों में पाये जाते हैं, लेकिन पौधे में एक की इन दोनों में पौधे चाहे जन्तूर एनिमर दोनों में इनके रेशियो में उतार चढ़ावाते हैं कोई कम पाये जाता है कोई अधिक पाये जाता है जैसे वायवा यो लाइट अमांग में बलाट स्पेस करी करता है अधिक अधिसमें कम आधिक लिधार था शुप ज्यादा है को बहता है अधिसमें में यह था तो यह रहां हमारा स्ट्रक्ट्टर अनालिसिस जो कि हमने फिक्टरियल मेथर से पिक्चर के चुरू ढोग गरके देखा समझा, अब जबा इसकी जो कुछ हमने अभी पढ़ी है, इसका समरी कि क्या प्लांटमर पाया जाता है, क्या एमवर पाया जाता है, और इन दोलों का डिफ्रेंस क्या वो एक चार्ट के रूप में, टेबुलर फॉर्म के रूप में आई आवो जाता है, यहां लिपेंगे, यहां आपने सब के इसको समझने के लिए, सेल्लूलर, सेल्लूलर, और गेर, नैस, यह हो यार, तो इस तरीके से, आईए अब, यह तो हमनेटक्ट्र ज्रॉप कर दिया, पिक्टरिय अनालिस्यस हमारी हो गई, अब इस ता हमनेग प्या पाया, va, जाण आप इसके वारह में लिख ल 테 inh vert, समझ लेते हैं और बलते हैं, कि प्लांट सेल्ने क्या, और और अनेंवर अनलिस्यस हमारी हो जाएगे, हँ, चलिए, अगर इसी चाप्चा करें, इस काउपरिजन अब यहां लिए, अब इसको हाँ, नहीं, यहां में लिए हुदी नहीं, यहां में लिए हैं, प्लांट से लेफमल से, और यह हो गया, सेलिलर कमपेरिशन सेलिलर कमपेरिशन जबा हम इंका कमपेर करते हैं तो सबसे पहला नमबर बार सिमिलर और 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 सिमि मतलब कि वो कौन-कौन से सिमिलर औरगेनल्स हैं, जो प्लांट से और औरगेनल्स हैं, दोनों में पाया रहते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया है, उसी का एक पैण के इनमेंट यहां लिख रहे हैं, सबसे पहले चीछ, कौनसी होगी, प्लाज्मा नेंड्रे हैं, प्लाज्मा मेंब्रेन, सी, प्लाज्मा मेंब्रेन क्या हो, कटि प्लाज्मा से बिलके बाद, इसी को, हम कह सकते हैं, प्लाज्मा मेंब्रेन को, सेल मेंब्रेन, सेल मेंब्रेन क्या हो, करकि मेंब्रेन से स्ट्रक्चर है, सेल का, इसी को, हम कह सकते हैं, सेलेक्टिवली, सेलेक्टिवली Semi-Permeable Membrane Selectively-Permeable Membrane क्या हूं? कईकि यह Selective Passes की देता है अब Based on this Selectively-Permeable Membrane इसको हम कह सकते हैं क्या Semi-Permeable Membrane ठीक है? और सेमि परनेवल नेमेर और सबके लास्त में हम इसको कह सकते हैं अम लाजिकल si Pratten तो देखा आपने, सिर मैंबरेन के कितनी नाव हो गए में तो है आपका pursuit देगी, इसके पांक नाव होते है, एक cell membrane को की cell का membranous structure दूसरा plasma membrane को क्योंकि plasma particle semil के बना है तिसरा selective-li-permeable membrane क्यों क्यों को क्योंकि ये selective pass allowed करता है किसी भी foreign material को inside या inside material को foreign outside आने के दिए उसके बाद selective-li-permeability के कारण इसमें सेवीप पर की अविलिंटी आपी है और फाइनली बायलोजीकली किसी भी और गज़क प्वाइन पर ये पहला मेम्रेना सा स्ट्रक्चर है इस लिए बायलोजीकल मेम्रेन कहते हैं फाइन तो पहले हो लिए आपका प्लाज्मा मेम्रेन दूसरा आपका साथे है साइटो प्लाज साइटो प्लाज पीस ना नुक्लिस उसके बाद साइटो प्लाज के इतने ओडिएर्स उनके नाम जैसे की माइटो कनरिया माइटो कनरिया फी एक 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 पॉनी चिक है तो यह कितने हो गया है यह हो गया है आपके एक दो तीन चार पाँच छे साथ मैंने का आखा ना यह साथ ऐसे हैं जो की पाए जाते हैं तहां दोड़ इस सिमिलर ओर्गेंस कितने हैं इसके फंक्शन्स मगरें के बारे में थोड़ा बहुत आपको बता रहते हैं जो सिमिलर ओर्गेंस हैं हमारे आगे इसकी बीदी पर चर्चान करेंगे में इनगता में जो की सेल्यक्टीवी पाइस डेता है कि यह अपने कंडिशन आँड़ करने के अदर हैं फॉर्ग मटिरियल को इंसाइं या इनसाइज मटिरियल को आउटसाइड जयाने में अलाग करता है तभी प्लाइबा मेंब्रेन नाम हिए वह भी जो सेल के स्टक्चर के अंदर है साइटोप्लाइब जो दूसरे तमाम सेलूलर और्गेनल्स को अपने आप पर कंटेन करता है उसके वादा है अने के लिए अस जो की स्टेलूलर रेगुलेटरी अक्टिविटीज तो रेगुलेट करता है परमाने लिए उसके वादा है माइक्रोपन्रिया इस इस गॉल्ड पावर हाउस जो की एनरजी प्रवाइड कराता है इस फॉर्म ओफ एटीपी एंडर एने लिपी एच उसके बादा है एंडो प्लैज्मिक रेगुलर शुद्ध हिंदी में कहें तो आलता प्रध्रमी जालिका यह क्या करता है यह एक तरह से आप कहें वायरीं का काम करता है इस फॉर्म और जो टॉक्सिक सब्स्टांसेज होते हैं जो विशयले पनार्ट होते हैं उनको रिवूफ करता है वायरीं का काम और अच्छे तरीके से वहल मेंटेनेंस का काम बता है यह इस ब्लादिक लेटी कुलम का यह दो होता है जब हम इसको पढ़ाएं है तो इसकी च सचा करेंगे इन दो पर एक S.E.R. यानि कि Smooth Endoplasmic Reticulum और दूसरा R.E.R. यानि कि Rough Endoplasmic Reticulum चिक है तो यह दो चीजिया हो गएं एंडoplasmic Reticulum के बारे लिए अब आता है ribosome यह ribosome क्या होता है तो यह ribosome जो है यह है साइट और Protein Synthesis. Protein Synthesis का स्टाइल है सिल में अंदर अब हम कहेंगे कि Protein Synthesis चाट कहां से आया और क्यों आया तो बच्चों हमारे बोडी में सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट चीज क्या है जिसकी हमें जरूरत होती है कुछ भी कर सकने के लिए कोई भी function को इंपोर्टेंट भी चला रहे के लिए का वर्ल करने के लिए वो है Protein आपने देखा होता जब भी man vs wild या कुछ भी आप अगर देखते हैं तो एक अजीव सप्रामी आता है और वो अजीव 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 चीजें खाता है और सब के बार में क्या बता है यार इस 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 मच्छ प्रोटेंट इस यह अंगे है यह चीतियों के अंगे है इसको मैं खांगा तो मुझे इतना प्रोटेंट मिलेगा वो यह नहीं कहता कि हमको कालो आलमेट मिलेगा हमको फैट मिलेगा नो सबसे ज़्यादा बोडी को प्रोटेंट चाहिए होती है क्यों चाहिए होती है क्योंकि हमारा तो सेल है first contentment first brick of our body वो प्रोटेंट से बना बत है उसकी requirement desire protein होती है लेकिन वो कहते है न जो जितना बड़ा होता है उसमें उतनी ही छोटी सी खोट भी होती है यह protein बहुत important है लेकिन उतना ही इसको पचापाना digest कर पाना दुश्कर होता है ठीक है क्योंकि protein का metabolism protein का पाचक हमारे शरीम में बहुत लंबे समय से होता है इसलिए इसको हम लोग long term energy contentment के लिए use करते हैं but इसके substitute के तौद पर carbohydrate लिया जाता है in the form of instant energy आप लोग ads वगेरा दिखते हो यह जाए बूस्ट is the secret of our energy I am a complaint girl and और और पता नहीं क्या-क्या कोई नहीं ऐसा group on DJ some why what does this mean वो सारे के सारे लड़कियों के लिए जो complaint है या लड़के को complaint पीते हैं ऐसा नहीं की नहीं तो इन सभी की सभी चीजों में gold, beta, horlix, whatever क्या carbohydrate चीजें जादा amount में पाई जाती है जो कि आपको body care requirement के हिसाब से external energy होती है at a time instantly provide करती है ठीक है तो cell को चाहिए होता है क्या protein और cell में protein की factory जो है protein की synthesis करने का जो हिसाब किता हो है वो ribozome का होता है इसलिए ribozome is called sign for protein synthesis as well as इसको आप हिंदी में G1 data भी कह सकते हैं fine इसके बाद गॉल्गी body गॉल्गी body यानि की एक जैसे हमारा के कमरा है हमें आप पढ़ा रहे हैं यह कमरा सिधर भी खाड़ा हो गया है इस कमरे को खड़ा करने के लिए इसकी चाहर दिवारी को इनके walls लगेर को well decorate and well maintain करने के लिए कुछ एक pillars की जरुबत होती है जो इसको मजबूती प्रदान करते हैं वो pillars सिधर भी होते हैं जो गॉल्गी body गॉल्गी apparatus करें जाते हैं यह साब चीजें ऐसी है जो एकदम सही amount में proper amount में cell में पाई जाते हैं ठीक है तो similar organelles which are found in cell main organelles अब आईए चर्चा करते हैं this similar organelles अब आईए चर्चा करते हैं this similar organelles this similar this similar organelles found in बोट किज़का found in either plant or animal cell एक है या या इसकी यह आपने लिंग दिया तो founding आई तो plant और animals है लकिन which are founds only यहापे आप कह सकते हैं which are found only in plants यह they are इर्माल विसन में या तो कम पाई जाकती है है तो डिलकुन ऊपाई जाकती है तो found ने पाई सी तचा करें ने found only.. Only in.. Plants वो कौन से चीज़ है तो आईए अब हाम इस की तचा करें तो वो चीज़े जो Plants सेल्मीं के बर पाई जाकती है इन साथ की अलावरिक आपको आपको आपके पहले ही पढ़ा किया है वो है नमबर एक सेल वो एंड नमबर टू प्लास्टिक्स तो ज़राई के बारे में आप चर्चा करने हैं सेल वो आपने जिस्ति में आपको इंट्रो प्लास दिखाया था मैंने कहा था कि सेल वो इस नतिंग बन जस्ट दोर्लाइक स्ट्रक्चर विच जिस फ्री पासिस यादि कि कोई भी चीज इंसाइड या आउस्टाइड सेल आ सकती है जा सकती है बाई प्लांट सेल ओनली अभी आप इसको बारे में बता रहे हैं आगे इसकी चर्चा करेंगे सेल इस वैलय है विलागे है अभी कि वर समझा रहा है तो इस सेल वौल इस होनवी कि सुरुत में पाए जाता है इस लाप आउतर-मॉस्ट कपररिंग अभी च्म विरभरिय बाभंण बे सिखाता है तर्जी टीटी एंग रिजी धिटी यानि की रुख्य लतु अन्ता बच्छन जी आते हैं ना वह mandarचमन प्रास काले करके की रुख्य लतु जुख्य लतु свो और दरोणी शक्ती है वो प्लांट सेल ऐसे खड़ा है वो इदव दर जुकेगी नहीं एकदव सिधा एसके फ़र्वान अपने जगा पे रहेगा और उसकी दिदगी चलेगी So it was like that. It gives the free passes to all the materials either inside or outside the cell body of the plants as well as it provides mainly the rigidity and turgidity to the plant cell And finally it means it gives the complete mechanical strength to the plants. इनके बार आती है बार प्लास्टिट की तो भाई प्लास्टिट होता है पीज परीगेगा और इनके बार नहां बताते हैं सबसे पहिला Chloroblast Chloroblast दूसरा Chloroblast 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 तो यह तीर तरह के Plastids होते हैं देखीए हम आप जब अपने घर का रंग रोगर करते हैं तो colorful paints अपने उकाद के इसाब सचाहिए होता है ना हरे, पीले, नीले तरह तरह के colorful पौदे होते हैं तो इदर Chloroblast है Chloroblast means green Green तो यह देता है green color It provides green color to the plants by the rate of chlorophyll वो आगया पाए बादी कि यह chromo है chromo का मतलब होता है colorful यानि कि all the colors all the colors except green तो कि green तो Chloroblast ने दिया इसके बाद के सारे colors Chloroblast और looper का मतलब होता है colorless Colorless रबता कि यहांपे simply colorless कोई special kind of color नहीं black या दूसरे टाइप का white या ऐसे ही अजीवसा तो यह चीजे करने का काम Plastid का होता है Plant Cellby Body में Wearless Cell walk का होता है Plant Cell की Body में To provide the complete mechanical strength of plant cell As well as to give the proper colorization or decolorization of the plant cell तो साथ इधर और दो इधर उन कितने हो गए 9 तो यह हो गए dissimilar अब आता है अब आता है Number 3 इसके आल आता है Number 3 13 ना कि अंट की the cellular organs…. या गढिना लिटनोश। ओन बैटना लिटनोश। नहां के लिखनोग। आटननोश। tooth को डिली लिए, गव्यक्रवालश। अर्म आटendenों इटन नहां है। आईदर हाई और लो अमाँ मतलब वो अरिमेश जो कम या अधिक मात्रा में अपने फंक्शन या अपनी प्रेजेंस की अधार पर प्लांट और इनमर में पाये जाते हैं उनकी चर्चाहां करते हैं तो ऐसे हैं कितने दो सबसे पहिरा अलाब इसके एग अबर किताब कहें चोगों आप ले लेजिए वाइटिंगोल को आपको पता है प्लांट के केस में ये वाइटिंगोल कितना पता इसे पाया जाता है 90% of 90% of water content करता है ये प्लांट की बात हो गई लेकिस जास्टिस का आप आप आया जाएटिंगोल कितना उनकी आप प्लांट ये आप कह सकते हैं 50% of water life काँ कि बहुत कम होता है आल्मोस्ट आप इसको कह सकते हैं less than equal to कि कहे हैं आप इसको आप इसको कह सकते हैं it is less than equal to 50% of water फिर तो यह हो लिया animal case में और यह हो लिया plant case में तो plant cell में बेक्टोल सबसे ज़्यादा बड़ा लगप बहुत बड़ा और इसका सी ना आप इनिमल से क्यों बैश क्योंकि plant को अपना धोज़न को मनाने के लिए और प्रोफिक नेचर से water की ज्यादा जरूरत होती है इसलिए उतको बेक्टोल में water fulfilled होता है इनिमल सेल में जरूरत तो होती है बड़ उतनी नहीं इतनी plant की फिर किस तरीके से लाइसोसों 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 एक pigment जो कि जो waste materials होती है जो wastage होती है वो होती है उनकी हिसाब से जिसको वो अपना remove करते है और waste material को remove करने के दूसरे organs की attractive होती है like endoplasmic reticle और यह लाइसोसों एनिमल सेल में भी होता है ठीक लेकिए इस लाइसोसों का में फंक्शन है वो endoplasma में ज्यादा भाल करता है because plant के entire body में cellular structure में westels जो होती है internal cellular wests उनको negotiate करने के उनको finish करने के उनका बहुत सारा रोड लाइसोसों पे नहीं होता है वो endoplasmic reticulum से भी करता है लेकिए एनिमल सेल में लाइसोसों भी ग्रेटर रोल प्ले करता है हम सल्वर वेस्ट को रिफूब करने बट यह खाली नहीं जाता है इसके जो भी acids होते हैं internal वो पूरी तरह से इसी लिए इनिमल सेल यह लाइसोसों कहा जाता है स्यूसाइडल वै क्योंकि हो सकता है कभी किसी टाइम पे यह स्यूसाइडल वैक घटेगा और अनिमल सेल ब्रश्ट हो जाएगा राम साभी भाने जाएगे ऐसा नहीं कि यह प्लांट एकिस में नहीं है बत प्लांट के मर्मे और gest donc इनलेन से क्या थत पड़ता है इन्सान होTo वुथAcc तो अपने हिसाबसे जाचल होso ऐसा नहीं कि यह प्लांट के लिए प्लांट के लिए आपके नाइन और ये टू, इलेवन, टोटल ग्यारद, ग्यारद, सललल ओर्गेनल, जिसकी चर्चा आपने अरिकी, एक और होता है, सेंट्रियोस, जो की सेंट्रोसोम अगेरा से रिटेड है, निक्लियस के स्टक्चर के अंदर की कहां ही है, उस में उत्ता नहीं कहां है, जब हम पढ़ाएंगे स्टक्चर, तो उस हिसाब से पढ़ेंगे, और वो दोनों में बराबरी होता है, अपना काम सही करता है, तो इस तरीके से अभी हमने Structural Analysis of Cells, आइदार इन ग्लांट से और अनिमल से देखा, टेप, अच्छे बरिंगे से उसकी figure बनाएं, उसकी photo बनाएं, different different cellular organs के बारे मैं जाना कि इसके क्या function है कि इसके क्या का रहे है किसके क्या structure है कौर कहा plant में है कौर कहा animal अब इनकी complete summary मैं आपको एक बार बता देता हम और इसके बार हम लोग next class में इन सभी structural organelles भी एक एक करके इनके functions की विदिवद चर्चा करें तो अब यहां पर वाइची जानी क्याते है A number similar organelles आखी आपको भी अनेशानी now B number this similar organelles okay और so इसी में number 1 आए आए आपको लाजमा मेरें लाजमा मेरें number 2 cytoplaan number 3 nucleus number 4 hyperpondria number 5 endoplasm reticulum number 6 लाजमा जी लाजमा मेरें the dolby bodies number 6 dolby bodies के बाद आपका कोड? लाजमा मेरें cytoplaan nucleus micropondria endoplasm reticulum body or rhinozone rhino jones यह साथ हो गए इन साथ में जो most important most important वो है आपके यह 3 3 most essential यह 3 plasma, amino, cytoplasm, nebilius अब आखी के तो यह 4 हो गए यह 4 cytoplasmic organics यह 4 हो गए cytoplasmic organics यह तो चार आए cytoplasm चुपाए जाते हैं तो cytoplasm नी पढ़े होगा most essential है आपके कह सकते हैं main constituent आप इसको इसको आप कह सकते हैं main main cellular constituents cell के main components नहीं है 3 और इन साथों के अलावे यहाँ पे node में आप दे सकते हैं comparatively comparatively less और more functional organics organics वो organics जो क्रौम या अली function देते हैं उनमें आप यहाँ पे दूम दोनों का नाम डाल सकते हैं आप नाइसों तो और matamon तो है लिए ठीट तो यह साथ यह टोटल साथ यह टोटल दो नौ एंगी जी इसमें होट आदे आप सेंट्री ओन्स ली टोटल दी इसाथी ग्रस और डिस्सिमिलर अगे में आता है हागे में सेल वाल एंड प्लास्टिक्स ठीक है प्लास्टिक्स खंपोज करता है प्लोरो प्लास्ट प्रोमो प्लास्ट एंड लुको प्लास्टिक्षार तो ये वाउंड ओन्ली इन प्लास्टिक्स एफिस अबसें इन अनिमल शेंट्स अनिमल शेंट्स तो इस तरीके से ये वो हो गए तो इस तरीके से साथ दोनो और तीन बाद्स तोटल यहां प्रोट लिग दे ंन लिखए टिरे ये खिए cरदार गहां यहां तोनो छ्वुड़ा- इस वेघए फ्लेके से ल्व इन खिए खित्वाउड नियं। प्रैण प्रैणिलर्डिन अढ्राइवर सुनत्र राइवर को प्रैणिल्डिस टूल-द्राइवर सुनत्राइवर अन्म टंद़र का तईय। found in animal cells तो by this we are going to finish our today's lecture, today's class तो आज हमने अपनी आज के class में क्या सिखा? चलिए इसकी चर्चा कर लेते हैं एक बार तो आज हमने आज की class में plant cell और animal cell के picture draw किये दोनों का comparative study किया किसमें कौन cell पाया जाता है कौन cell नहीं पाया जाता है उसकी चर्चा की और किसका कितना क्या importance है उसकी चर्चा की इस अपकमी class हम लोग चर्चा करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे एक, each and every part और इसके component of or you can say the organelles which are found in plant cells as well as in animal cells, okay so today's class is over thank you